नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks channel पर आपका स्वागत है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय सतत शिक्षा विद्यालय स्नातक डिग्री कार्यक्रम वैकल्पिक पाठ्यक्रम ग्राम विकास BRDE 101 भारत में ग्राम विकास खंड छह उभरता ग्रामीण समाज इकाई एक उभरते ग्रामीण समाज का प्रतिमान। एक दशमलव शून्य उद्देश्य। इस इकाई का उद्देश्य ग्रामीण भारत में उभरते हुए समाज की प्रकृति का विश्लेषण करना है। यह नगरीय परिवेश का इसके साथ अंतक्रिया के प्रारूपों गाथा भारत में ग्रामीण समाज की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, स्वास्थ्य एवं शैक्षणिक संरचना में परिवर्तन तथा निरंतरता के मुख्य प्रारूपों को भी देखने का प्रयास करेगा। इस प्रयास में यह ग्रामीण भारत में परंपरा एवं संरचना की निरंतरता के लिए कार्य करते हुए मौजूदा ग्रामीण समाज में हो रहे परिवर्तन की दिशा तथा संरचनात्मक एवं सांस्कृतिक स्थिरता को सदैव प्रतिबिंबित करने के साथ ही इसे विश्लेषित भी करेगा। इस इकाई के समापन के पश्चात आप अवश्य इस योग्य हो जाएंगे। भारत में ग्रामीण समाज की संरचना एवं संस्कृति में जो परिवर्तन घटित हो रहे हैं या घटित होंगे, को चिन्हित कर सकेंगे। भारत में वर्तमान ग्रामीण समाज में संस्कृति एवं संरचना की निरंतरता की पहचान कर सकते हैं। वर्तमान ग्रामीण समाज की नगरीय परिवेश के साथ अंतर्क्रिया के स्तर तथा अपने ऊपर इसके प्रभाव का विश्लेषण कर सकते हैं और भारत में वर्तमान में उभरते ग्रामीण समाज की प्रकृति का तुलनात्मक विश्लेषण कर सकेंगे। एक दशमलव एक प्रस्तावना। इस प्रकार आप भारत में ग्रामीण समाज की प्रकृति की जानकारी कर सकेंगे। स्वतंत्रता के पश्चात ग्रामीण भारत में इसकी प्रकृति, प्रक्रियाओं, अभिकरणों तथा विकास के कारक जो स्थान ले रहे हैं, की जानकारी कर सकेंगे। इस पाठ्यक्रम में ग्रामीण भारत के विकास के अध्ययन में अब आप इस स्थिति में पहुंच गए कि यह जान सकते हैं कि किस प्रकार का ग्रामीण समाज उभरते भारत में दृष्टिगत हो रहा है। साथ ही स्वतंत्रता के बाद ग्रामीण विकास की विभिन्न प्रक्रियाएं दृष्टिगत हो रही है। वह है, आप वर्तमान ग्रामीण जीवन के तत्वों प्रारूपों को जो समाज में निकट भविष्य में घटित होने वाली प्रकृति को देखकर समझ सकेंगे। यद्यपि ग्रामीण समाज के विभिन्न आयामों में परिवर्तन स्पष्ट रूप से नजर आने लगे हैं, फिर भी यहाँ पर एक तरफ ग्रामीण जीवन की निश्चित संरचना एवं परंपराओं की निरंतरता का अनुभव सभी क्षेत्रों में विस्तृत रूप से दिखाई नहीं दे रहा है, फिर भी वहीं पर दूसरी तरफ गति एवं अंश में विभिन्नता के साथ परिवर्तन दृष्टिगत हो रहे हैं।
यहाँ जीवन के सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, सांस्कृतिक, शैक्षणिक एवं स्वास्थ्य से संबंधित आयामों की सतहों में परिवर्तन दिखाई दे रहा है, जबकि इन आयामों की परंपरा की निरंतरता के प्रति बहुत सम्मान भी पाया जाता है। इसका अर्थ यह है कि आज के भारत में जो ग्रामीण समाज अस्तित्व में है, संक्रमण के दौर में है, जो नवीन ग्रामीण समाज के अभ्युदय के पास्ते पर बढ़ रहा है। उभरते हुए नवीन समाज के प्रारूप में नवीन राजनैतिक तथा आर्थिक संरचनाएँ, कमज़ोर वर्गों का सामाजिक एवं आर्थिक सशक्तिकरण, स्वास्थ्य देखभाल में उत्थान, शैक्षणिक विकास, अधिसंरचना में उत्थान तथा ग्रामीण क्षेत्रों में नगरीय सुविधाओं का प्रावधान आदि की स्थिति दिखाई दे रही है। जब हम उभरते हुए समाज के बारे में चर्चा करते हैं तो यह निश्चित तौर पर वर्तमान स्थित समाज का अग्रणी स्वरूप है। यह एक आज जो अस्तित्व में समाज है उसमें एक नवीन समाज विलीन हो जाता है। हम इन दोनों में नाभि नाड़ी की तरह संबंध पाते हैं, जबकि उमड़ता हुआ समाज एक सापेक्षिक अवधारणा है और इसीलिए यह बात अवस्थित समाज के संबंध में समझी जाती है। जबकि ग्रामीण समाज की शक्ति, संरचना एवं सामाजिक, आर्थिक स्थिति और खंडेक में भारत में ग्रामीण एवं नगरीय समाजों के बीच अंतर क्रियाओं की चर्चा की गई है। यहाँ पर इसकी संरचनाओं, उन संस्थाओं एवं संस्कृति, मूल्य, वैचारिकी तथ्य, जीवन का तरीका में संपूर्ण परिवर्तन के साथ अवस्थित ग्रामीण समाज के संरचनात्मक एवं सांस्कृतिक अंतर्निहित उद्देश्यों तथा विशेष रूप से स्वतंत्रता के पश्चात इसका नगरीय प्रतिरूपों के साथ जो अंतक्रियाएँ स्थान ले रही है को प्रतिबिंबित किया गया है। यद्यपि यहाँ उभरते हुए समाज पर सावधानी पूर्वक किए गए विचार विमर्श के लिए कोई स्थान नहीं है, क्योंकि यहाँ संबंधित खंडों में ग्रामीण विकास पर चर्चा होती चली आ रही है कि अवस्थित समाज एक समाज को उभरते हुए समाज के रूप में बदलना संभव बनाता है। इसीलिए जब हम चर्चा के अंत तक पहुँच जाते हैं तो यह ग्रामीण भारत में उभरते हुए समाज का मुख्य प्रारूप पूर्णतया प्राकृतिक लक्ष्य में सम्मिलित होता दिखाई देता है। हम इस उभरते हुए ग्रामीण समाज पर चर्चा के पूर्व वृहद रूप से भारत में अवस्थित ग्रामीण समाज की प्रकृति के बारे में चर्चा करेंगे। एक दशमलव दो, भारत में वर्तमान ग्रामीण समाज। भारत में अवस्थित ग्रामीण समाज इसके नगरीय प्रतिरूप की तुलना में पूर्व से प्रभुत्वशाली एवं लंबा है। स्वतंत्रता से ही नगरीय समाज के आकार में वृद्धि हुई है, फिर भी वर्तमान समय में भी ग्रामीण समाज का प्रभुत्व बना हुआ है। नगरीय वृद्धि दर काफी हद तक धीमी है, यद्यपि वर्तमान दशकों उन्नीस सौ सतासी के बाद नगरीय वृद्धि दर में कुछ तीव्रता दिखाई दे रही है। भारत में अस्थायी जनसंख्या के आंकड़ों 2011 के अनुसार संपूर्ण ग्रामीण जनसंख्या 1833 करोड़ अड़सठ दशमलव आठ चार आठ है एवं कुल नगरीय जनसंख्या 377 करोड़ इकतीस दशमलव एक छह प्रतिशत है।
स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम बार यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्रों की अपेक्षा नगरीय क्षेत्रों में बड़ी तीन गति से जनसंख्या में वृद्धि हुई है। ग्रामीण जनसंख्या वृद्धि दर 122 प्रतिशत है तथा वहीं पर 2001-2011 के दशक के दौरान नगरीय जनसंख्या वृद्धि इकतीस दशमलव आठ प्रतिशत है। पूरे दशक के दौरान ग्रामीण जनसंख्या वृद्धि दर पाँच दशमलव नौ प्रतिशत की गिरावट आई है, जबकि नगरीय जनसंख्या वृद्धि दर लगभग समान ही रही है। ग्रामीण जनसंख्या वृद्धि दर में गिरावट लगभग संपूर्ण भारत में नगरीय साक्षरता दर पचासी प्रतिशत की तुलना में ग्रामीण साक्षरता दर अड़सठ दशमलव नौ प्रतिशत है। फिर भी पूरे दशक के दौरान नगरीय साक्षरता दर की अपेक्षा ग्रामीण साक्षरता दर में दुगुना सुधार हुआ है। जाति या समुदाय भारतीय सामाजिक संरचना की केंद्रीय विशेषता है, जो लोगों को अनेक जाति समूहों एवं धर्मों, भाषाई तथा नृजातीय समुदायों में विभाजित करती है। जाति तथा समुदाय पर आधारित पहचान जाति तथा समुदाय के सदस्यों को विवाह के लिए आधार प्रदान करती है तथा जाति एवं समुदायों को अंतर्विवाही बनाती है। अंतर्विवाही के नियम का पालन जाति समुदाय पंचायतों द्वारा सुनिश्चित किया जाता है। शिक्षा एवं नवीन व्यवसायों का जाति एवं समुदायों पर कुछ प्रभाव पड़ा है, लेकिन इसके प्रभाव स्वरूप बहुत कम संख्या में अंतरजातीय एवं अंतर सामुदायिक विवाह दिखाई दे रहे हैं। काफी हद तक दहेज के लालच में पुरुष उच्च शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। वहीं पर दूसरी तरफ राजनीतिज्ञ राजनीतिक शक्ति प्राप्त करने के लिए जाति एवं समुदाय का वोट बैंक के रूप में प्रयोग कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त लोग अपनी सामाजिक स्थिति को मजबूत बनाने के लिए संसाधन के रूप में आर्थिक, राजनीतिक या अन्य लाभ सुनिश्चित करना चाहते हैं। परिणाम स्वरूप जाति एवं समुदाय के प्रति लोगों की जागरूकता में मजबूती आई है। इस प्रकार यह पाया गया कि जाति एवं समुदाय वर्गों में विभाजित नहीं हो रहे हैं। ग्रामीणों के कारण शैक्षणिक गुणों में वृद्धि तथा व्यवसाय में द्वितीयक एवं तृतीयक क्षेत्रों का प्रवेश हो रहा है। उदाहरण स्वरूप कृषि के आधुनिकीकरण के कारण यहाँ पर मध्यम वर्ग का अभ्युदय हो रहा है एवं धनी कृषक भी ग्रामीण क्षेत्रों में जाति एवं समुदाय के बंधनों को तोड़कर वर्ग में बदल रहे हैं। इस सब के साथ जाति के सांस्कृतिक आयाम में परिवर्तन परिलक्षित हो रहे हैं। ऐतिहासिक रूप से निम्न जाति, गैर हिंदू समूह एवं जनजातीय समुदाय यहाँ और वहाँ कहीं पर भी उच्च या प्रभु हिंदू जातियों के जीवन जीने के तरीके अपनाकर उच्च जाति के संस्तरण इस प्रक्रिया को संस्कृतिकरण कहते हैं तथा जाति व्यवस्था के अंदर गतिशीलता को प्रोत्साहित करने के साथ संरचना में उच्च स्तर प्राप्त करने हेतु सांस्कृतिक परिवर्तन को बढ़ावा देती है।
अब सांस्कृतिक परिवर्तन शैक्षणिक, व्यावसायिक तथा राजनीतिक परिवर्तन के परिणाम स्वरूप जो स्वतंत्रता के पश्चात स्थान ग्रहण कर रहे हैं, के कारण जाति एवं समुदायों की सीमाओं को बड़ी तीव्र गति से लांघ रहे हैं। अस्पृश्यता कुछ ग्रामीण क्षेत्रों में समाप्त हुई है जबकि बहुत क्षेत्रों में अभी भी जारी है, लेकिन लचीलापन आया है। इसके साथ साथ यहीं पर जीने के तरीके एवं कपड़े में किसी भी प्रकार के अंतर दृष्टिगत नहीं हो रहे हैं। जाति एवं समुदाय की पहचान के साथ ही ग्रामीण समाज परंपरागत रूप से मज़बूत नातेदारी एवं संयुक्त परिवार के सदस्यों के बंधन के लिए जानी जाती है। यह बंधन शिक्षा, रोज़गार, प्रशासन एवं राजनीति में भी कार्य करता है। ग्रामीण लोग इस बंधनों का प्रयोग जाति, परिवार एवं नातेदारी में करते हैं जबकि शिक्षा, रोज़गार, सरकारी दफ्तरों में काम करने हेतु नगरीय केंद्रों पर जाते हैं। फिर भी अब ग्रामीण क्षेत्रों में शैक्षणिक एवं व्यावसायिक गतिशीलता के परिणाम स्वरूप एकाकी परिवारों की संख्या में बड़ी तीव्रगति से वृद्धि इसका गवाह है। वहीं दूसरी तरफ़, यातायात एवं संचार के साधनों में उन्नति जाति, परिवार एवं नातेदारी बंधनों पर निर्भरता को कम किया है। नवीन सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी एक्स जैसे मोबाइल फ़ोन जो ग्रामीण क्षेत्रों में संचार की क्रांति लाकर विशेष रूप से सांस्कृतिक प्रभाव डाला है। यह जाति समुदाय परिवार को सूचना के लिए या आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वैयक्तिक निर्भरता को कम किया है। वहीं दूसरी तरफ़ जाति, समुदाय, परिवार एवं नातेदारी के बंधनों को मज़बूत करने हेतु अपने सदस्यों में अंतक्रिया में वृद्धि की है। वहीं दूसरी तरफ़ भारत में ग्रामीण समाज में जाति एवं समुदाय के अतिरिक्त लिंग भी एक महत्वपूर्ण विशेषता बनती जा रही है। यद्यपि ऐतिहासिक रूप से वे जीवन के सभी क्षेत्रों में द्वितीयक स्थिति धारण किए हुए हैं, पुरुष की तुलना में स्त्री विकास के क्षेत्र में बहुत अंतर के साथ जीवनयापन कर रही है। नगरीय क्षेत्रों 926 की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में लिंग अनुपात दर नौ सौ सैतालीस उच्च है। हालाँकि ग्रामीण क्षेत्रों की तुलना में नगरीय क्षेत्रों में पूरे दशक के दौरान लिंग अनुपात में वृहद स्तर पर सुधार हुआ है। यद्यपि ग्रामीण क्षेत्रों 902 की तुलना में नगरीय क्षेत्रों 919 में शिशु लिंग अनुपात का स्तर बहुत ही खराब है। नगरीय क्षेत्रों की अपेक्षा ग्रामीण शिशु लिंग अनुपात में चार गुना गिरावट आई है। ग्रामीण क्षेत्रों में न्यूनतम गिरावट की तुलना में नगरीय क्षेत्रों में क्रमशः गिरावट को इंगित कर रही है। स्वतंत्रता के पश्चात उनकी शैक्षणिक उपलब्धि में उत्थान हुआ है।
भारत में 2011 में स्त्री साक्षरता दर पैंसठ दशमलव चार छह प्रतिशत तथा पुरुष साक्षरता दर बयासी दशमलव एक चार प्रतिशत है। ग्रामीण क्षेत्रों में स्त्री साक्षरता दर अट्ठावन दशमलव आठ प्रतिशत है तथा नगरीय क्षेत्रों में यह उनासी दशमलव नौ प्रतिशत है। की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में पुरुष साक्षरता दर छिहत्तर दशमलव छह प्रतिशत तथा नगरीय क्षेत्रों में नवासी दशमलव सात प्रतिशत है। वर्तमान दशक में सभी के जीवन में ये सुधार अपना स्थान ले रहे हैं। यह बड़ी ही प्रसन्नता का विषय है कि ग्रामीण महिला की जीवन वृत्ति में सम्मान के साथ सुधार हुआ है। भारत में अवस्थित ग्रामीण समाज में इस प्रकार के परिवर्तन घटित हो रहे हैं। यह संक्रमण काल है। जनसंख्या, जाति, समुदाय, परिवार, विवाह एवं नातेदारी में प्रत्याशित परिवर्तन प्रवेश कर रहे हैं, लेकिन बहुतायत परिवर्तन संरचनात्मक की तुलना में सांस्कृतिक हुए हैं। वह परिवर्तन संस्थाओं में हुए हैं जबकि संरचना के भौतिक आयामों जैसे कपड़ा, भोजन, घर, बल संपत्ति एवं जीवन जीने के तरीकों में बहुत कम तथा प्रतीकात्मक आयामों जैसे एक दशमलव तीन, भारत में ग्रामीण समाज में उभरते प्रतिमान। उभरता समाज का अर्थ एक समाज जो अवस्थित समाज से कष्टप्रद स्थिति में जन्म लेते हुए पाया जाता है तथा यह फिर भी पूर्णतया अवस्थित समाज के गर्भ से ही आता है। यह एक ऐसा समाज है जो अवस्थित समाज के अंदर ही प्रक्रिया के तहत बनता है, एक समाज जो एक अवस्थित समाज से बना हुआ है। एक नवीन समाज जो नवीन स्थिति के आरंभ के साथ जन्म लेता है या एक समाज जो निकट भविष्य में उत्पन्न होने वाला है जिसमें इसकी विशेषताएँ अंदर से प्रस्फुटित एवं देखने वालों को इसके बारे में पूर्वानुमान के योग्य बनाती है। किसी भी समाज की उत्पत्ति में समय लगता है जिसके कारण एक समाज से दूसरे समाज में भिन्नता पाई जाती है। सामान्यतया यही बहुत सारे कारक सहभागी रहते हैं जो एक नवीन समाज की उत्पत्ति में योगदान देते हैं। ये कारक या स्थितियों अवस्थित समाज के अंदर ही पाई जाती है, बिना इनकी मौजूदगी के एक नवीन समाज के किसी भी संरचना की कल्पना नहीं की जा सकती है। एक उभरता हुआ समाज आकार में है तथा अवस्थित का एक रूप है। यह पूर्व की निश्चित विशेषताएँ नहीं धारण किए हुए परिवर्तन एवं निरंतरता दोनों का प्रतिनिधित्व करती है। इस प्रकार उभरता समाज अवस्थित समाज के गर्भ के रास्ते से उत्पन्न एक बच्चा है तथा इसीलिए उभरता समाज को केवल अवस्थित समाज के संदर्भ में ही समझा जा सकता है। दोनों समाज एक सापेक्षिक घटना है। जब भारत में अवस्थित ग्रामीण समाज की चर्चा को आगे बढ़ाते हैं तब आप संस्कृति तथा संरचना की निरंतरता एवं परिवर्तन दोनों में आगे बढ़ जाते हैं। आप संस्थाओं जैसे जाति, संयुक्त परिवार, अंतर्विवाह तथा ना ये संस्थाएँ ही ग्रामीण समाज की संरचना को बनाती हैं। इसके अतिरिक्त आप इन संस्थाओं के अंदर विशेषकर सांस्कृतिक आयामों में हो रहे परिवर्तनों को जानते हैं।
हमें बढ़ती हुई साक्षरता दर, ग्रामीण महिलाओं के साथ ग्रामीण लोगों के अंदर कार्य सहभागिता एवं राजनीतिक सहभागिता को देखना चाहिए। इस प्रकार के परिवर्तन सरकारी एवं गैर सरकारी संगठनों के द्वारा स्वतंत्रता के पश्चात ग्रामीण विकास के प्रयासों द्वारा सृजित की गई सुविधाओं तथा आधारभूत संरचना में उत्थान से प्राप्त हुई हैं। इस प्रकार जब हम भारत में उभरते हुए समाज की चर्चा करते हैं, तब हमारा तात्पर्य एक ऐसे समाज से है जिसमें इसकी परंपरागत संस्थाएँ अपनी बोरिया बिस्तर के साथ परिवर्तन की दिशा में जाते हुए देखते हैं। अन्य शब्दों में भारत में उभरता समाज संस्कृति में परिवर्तन तथा संरचना की निरंतरता द्वारा विशेषीकृत किया जाता है। जबकि हम अवस्थित समाज के संदर्भ के माध्यम से देखते हैं, हम स्पष्ट रूप से संरचनात्मक निरंतरता की पहचान कर लेते हैं तथा हम यहाँ और वहाँ संस्थात्मक संरचना के बिना तथा इसके अंदर सांस्कृतिक परिवर्तनों का अनुभव करते हैं। यह निरंतरता एवं परिवर्तन अवस्थित ग्रामीण समाज में तीन से अधिक कुछ परतों वाली विशिष्ट संरचना बनाती है। यह वह महत्वपूर्ण बिंदु है जिससे इसका अभ्युदय होता है। ये परतें या नवीन सूचक सापेक्षिक रूप से विकसित समाज जिन्हें भारत में उभरते हुए समाज के प्रतिमानों के संदर्भ में समझा जा सकता है। इन प्रतिमानों की एक विवेचना भारत में उभरते हुए ग्रामीण समाज को समझने में सहायक होगा। भारत में उभरते हुए ग्रामीण समाज के प्रतिमान की विवेचना की प्रक्रिया के पूर्व हम सीखने की प्रक्रिया एवं प्रगति को जानने एवं देखने का प्रयास करेंगे। बोध प्रश्न माइनस एक। एक, उभरते समाज से आपका क्या आशय है? दो, भारत में उभरते एवं अवस्थित ग्रामीण समाज के मध्य संबंधों की विवेचना कीजिए। तीन, भारत में उभरते ग्रामीण समाज के प्रतिमान से आपका क्या आशय है? आप सुन रहे ऑडियो लर्न IGNOU को। एक दशमलव चार, ग्रामीण समाज के उभरते हुए प्रतिमान। अब हमें भारत में उभरती ग्रामीण समाज की विवेचना तथा पहचान करने की ओर अग्रसर होना है। वर्तमान ग्रामीण समाज के सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक आयाम से यहाँ पर प्रमुख उभरते हुए प्रतिमान जैसे नवीन ग्रामीण शक्ति एवं आर्थिक संरचनाएँ, ग्रामीण राजनीतिक संस्थाओं का सशक्तिकरण, नवीन ग्रामीण राजनैतिक अभिजन, ग्रामीण कमज़ोर वर्गों का सशक्तिकरण, ग्रामीण पूंजीपति धनी किसान वर्ग, ग्रामीण बाज़ार, ग्रामीण व्यावसायिक गतिशीलता एवं उद्यम, ग्रामीण नगरीय अंतक्रियाओं में बढ़ोतरी एवं ग्रामीण जीवन के स्तर में सुधार इत्यादि बन रहे हैं। इनकी यहीं पर विवेचना होगी। 1.4.1 नवीन ग्रामीण शक्ति संरचना का अभ्युदय।
स्वतंत्रता के पश्चात भारत द्वारा लोकतांत्रिक राजनैतिक व्यवस्था अपनाई गई, जिसमें जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि राष्ट्रीय, राज्य, जिला खंड एवं गाँव के विभिन्न स्तरों पर प्रशासन द्वारा कार्य एवं कल्याण की व्यवस्था करते हैं। सन उन्नीस सौ इक्यावन से प्रत्येक पाँच वर्ष पर राष्ट्रीय स्तर पर लोकसभा के लिए आम चुनाव तथा राज्य स्तर पर विधानसभा चुनाव होते हैं, जो ग्रामीण समाज में राजनीतिक जागरूकता को जगाते हैं। फिर भी जमींदारी व्यवस्था का उन्मूलन एवं 1950 में पंचायती राज की शुरुआत का ग्रामीण भारत में राजनीतिक संस्थाओं के जनतंत्रीकरण तथा सत्ता के विकेंद्रीकरण के लिए विशिष्ट योगदान है। पंचायती राज संस्थाओं की त्रिस्तरीय व्यवस्था में ग्रामीण लोग ग्राम्य स्तर पर ग्राम गाँव पंचायत, खंड स्तर पर पंचायत समिति, तालुका पंचायत, आंचलिक पंचायत तथा जिला स्तर पर जिला परिषद में अपने प्रतिनिधि का चुनाव करते हैं। पंचायती राज की प्रक्रिया क्रमशः शक्ति स्थापित होने का कारण बनती है। ग्रामीण भारत में शक्ति परंपरागत रूप से जाति संरचना में स्थित है तथा उच्च जाति के लोग कर्मकांडों की शुद्धता एवं जमींदारी अधिकारों का आनंद ले रहे हैं। लेकिन पंचायती राज के आने के बाद ग्रामीण भारत में शक्ति अपरिष्कृत जाति व्यवस्था से अत्यधिक विभेदीकृत संरचना में बदल रही है। वह है जाति के अतिरिक्त शक्ति। अब पंचायतों, राजनीतिक दलों, धनी कृषकों वर्ग एवं संगठित निम्न जातीय समूहों के अंदर स्थित है। लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया के कारण निम्न जाति के लोग अत्यधिक संगठित हुए हैं एवं उनका सशक्तिकरण ग्रामीण शक्ति संरचना पर मजबूत नियंत्रण के रूप में स्पष्टतः दिखलाई दे रहा है। सीमित जातीय समूहों की ग्रामीण नेतृत्व अन्य जातीय समूहों के द्वारा ले लिया गया है। इस प्रकार जाति ग्रामीण शक्ति संरचना के अविभाजित भाग के रूप में मौजूद है तथा महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रही है। उच्च जाति के लोग प्रत्यक्षतः या अप्रत्यक्षतः ग्रामीण शक्ति संरचना में प्रभावशाली भूमिका निर्वहन कर रहे हैं। पूरी तरह से अनौपचारिक नेता ग्रामीण स्तर पर निर्णयों को प्रभावित कर रहे हैं। इस प्रकार के नेतृत्व की बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि वह वे व्यक्ति हैं जो कुछ पाने के लिए अत्यंत कमजोर लोगों तथा अन्य लोगों की इच्छाओं को नजरअंदाज कर सब कुछ पाना चाहते हैं। 1.4.2 सशक्त ग्रामीण राजनीतिक संस्थाओं का अभ्युदय। ग्रामीण राजनीतिक संस्थाएँ स्वतंत्रता के पश्चात अनेक वर्षों से सशक्तिकरण की प्रक्रिया से गुजर रही है। शुरुआती दौर में वैधानिक रूप से एक स्तरीय राज्यों के नियंत्रण के अंतर्गत सीमित शक्ति एवं प्रकार्यों के साथ ग्रामीण पंचायतें थीं। इनकी स्थिति वैधानिक थी, इसका अर्थ यह कि इनकी स्थापना नियम बनाकर की गई थी।
वे संबंधित राज्य सरकारों द्वारा संचालित की जाती है तथा वे सरकारों की इच्छा के अनुसार निरंतर कार्य करेगी। इसके अतिरिक्त ये पंचायतें उच्च जाति द्वारा पूर्व प्रभुत्वशाली जातियों, परंपरागत जातियों सामुदायिक पंचायतों के सामने स्पष्ट रूप से प्रभावकारी नहीं है। ग्रामीण राजनीतिक संस्थाएँ जैसे पंचायतें सर्वप्रथम सशक्त होने के फलस्वरूप यहाँ पंचायती राज के पुनर्संरचनाकरण द्वारा समन्वित पंचायती राज व्यवस्था का निश्चित प्राधिकारों, प्रकार्यों तथा शक्तियों के साथ ग्रामीण क्षेत्रों में तीन स्तरीय व्यवस्था बनाई गई। फिर भी पंचायत संवैधानिक बनी रही। संबंधित राज्य सरकारों द्वारा नियंत्रित रहते हुए यह नवीन व्यवस्था काफी हद तक पूर्व से अवस्थित पंचायत में उत्थान के साथ ग्रामीण विकास में कमजोर लोगों की सहभागिता बढ़ी है। फिर भी यह व्यवस्था ग्रामीण विकास के लिए प्रभावकारी उपकरण नहीं बन पाई एवं इसीलिए उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया। साथ ही राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल पर नियमित रूप से चुनाव कराने का प्रावधान किया गया तथा राज्य वित्त आयोग द्वारा राज्य और पंचायतों के बीच वित्तीय संसाधनों के विभाजन का प्रावधान किया गया। इस संवैधानिक प्रावधान के परिणाम स्वरूप पंचायती राज संस्थाएँ अब राज्य सरकारों की कृपा पर विद्यमान नहीं है, बल्कि वे संवैधानिक एवं वित्तीय रूप से बहुत सशक्त हो गई है। वे अब एक सक्रिय अभिकरण के रूप में विभिन्न प्रकार के ग्रामीण 1.4.5 नवीन आर्थिक संरचना का अभ्युदय। स्वतंत्रता से ही ग्रामीण अर्थव्यवस्था संरचनात्मक परिवर्तन से गुजर रही है। कृषि कार्य तथा गैर कृषि कार्य दोनों क्षेत्रों में परिवर्तन हुआ है। खेतों में यहाँ पर अब आधुनिक वस्तुओं का सामान्यतः प्रयोग एवं वृद्धि तथा जैसे सिंचाई सुविधाओं, उन्नत प्रकार के बीज, उर्वरक तथा कीटनाशक दवाएँ, हार्वेस्टर, स्क्रीन कलर इत्यादि का प्रयोग होता दिखाई दे रहा है। कृषि अर्थव्यवस्था में ये परिवर्तन भूमि सुधारों तथा किसानों के लिए संस्थागत वित्त की आसान सुविधा, कृषि में लगने वाली वस्तुओं एवं तकनीकी ज्ञान को संभव बना रहे हैं। 1965 के पश्चात उन्नत किस्म के बीजों से परिचय हुआ तथा सामूहिक रूप से हरित क्रांति के बाद उर्वरकों तथा सिंचाई के प्रयोग में वृद्धि हुई है, जिसके कारण भारत को खाद्य सामग्री में आत्मनिर्भर बनाने हेतु उत्पादन में वृद्धि हुई। इस प्रकार भारत में कृषि में उन्नति हुई। यह एक हस्तक्षेपात्मक उपाय था जिसे भारतीय राज्य द्वारा आर्थिक परिवर्तनों हेतु अपनाया गया। यह गेहूँ के अग्रणी स्तर पर उत्पादन से कृषि के क्षेत्र में भारत को उच्च स्थिति में लाया। हरित क्रांति के पूर्ण होने पर यहाँ पर विभिन्न प्रकार की सहकारिता व्यवस्था, जिसका नाम बीज सहकारिता, ग्रामीण कृषि सहकारिता, सिंचाई सहकारिता, उर्वरक सहकारिता इत्यादि को अपनाया गया।
भारत का राष्ट्रीय बीज निगम बीज सहकारी समितियों को न्यूनतम मूल्य पर बीज प्रदान करता है। कृषि उपज मंडी समिति द्वारा कृषि उत्पादों के लिए बाजार की व्यवस्था को सुनिश्चित की गई तथा विभिन्न फसलों हेतु सरकार द्वारा न्यूनतम सहयोग मूल्य निर्धारित कर किसानों की रुचि को बढ़ाने का कार्य करता है। फसल बीमा योजना जो अब कृषि में जोखिम को कम करने हेतु लागू की गई है। इसके साथ साथ अब ग्रामीण अर्थव्यवस्था के गैर कृषि क्षेत्र में भी वृद्धि एवं परिवर्तन हो रहा है। गैर कृषि ग्रामीण आय विभिन्न प्रकार के व्यवसायों, जैसे स्थानीय व्यापार तथा व्यवसाय, कलाकृति, हस्तनिर्मित तथा हैंडलूम जैसी विभिन्न सेवाएँ, दैनिक श्रम, अदायगी हेतु वो प्रव्रजनित गाँव के लोग, जो नगरीय एवं औद्योगिक स्थानों इत्यादि पर कार्य करने वालों से वापस आ रही है। वर्तमान समय में उभरती हुई बाजार ग्रामीण क्षेत्रों में इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, घड़ी, टार्च तथा मोबाइल की मरम्मत करने वाले मिस्त्री, मोची, नाई, राजमिस्त्री, ट्रैक्टर का चालक, श्रेसिंग मशीन तथा कटाई करने वाली मशीन का ऑपरेटर, साइकिल की मरम्मत करने वाला, मोटरसाइकिल तथा मोटर कार के मिस्त्री इत्यादि को देख सकते हैं। 1.4.6 ग्रामीण पूंजीपति वर्ग का अभ्युदय डैश। हरित क्रांति लोगों के सामाजिक, नृजातीय तथा राजनीतिक जीवन पर बड़ा प्रभाव डाला है। सन 1970 में समाजशास्त्रियों द्वारा हरित क्रांति के प्रभाव का अध्ययन शुरू किया गया। वे हरित क्रांति के दुष्परिणाम के रूप में पाते हैं कि जहां धनाढ्य किसानों का एक वर्ग उभर कर आया जिनके पास भूस्वामित्व का बड़ा भाग है तथा ये आधुनिक उपकरणों का प्रयोग करते तथा अपने खेतों में लगाते हैं एवं बचे हुए उत्पादन से बाजार में अत्यधिक लाभ प्राप्त करते हैं। वे मुनाफे का खेतों में निवेश एवं पुनर्निवेश करते हैं और पूंजी को जोड़कर पूंजीवादी उत्पादन प्रणाली अपनाते हैं। इस प्रकार ये धनी किसान एक ग्रामीण पूंजीपतियों का वर्ग बनाते हैं। वे पूंजीपति किसान के नाम से पुकारे जाते हैं। ये उच्च वर्ग धनी किसान बीज समितियों के सदस्यों को अधिक संस्था में बनाते हैं तथा वे सभी प्रकार के लाभों को उन सभी लोगों में समान रूप से वितरित करने के बजाय अपने पास रख लेते हैं। यह वर्ग उच्च धनी पूंजीपति किसानों का ग्रामीण शक्ति संरचना में एक नवीन प्रभुत्वशाली के रूप में उभर कर आया है। 1.4.7 ग्रामीण बाजार का अभ्युदय। उत्पाद के बाजारीकरण के साथ साथ नगर तथा औद्योगिक प्रतिरूपों में काम करने वाले प्रव्रजनित ग्रामीण लोग ग्रामीण क्षेत्रों में धन आने का एक अन्य स्रोत है। ऐसे प्रव्रजनित ग्रामीण अपने नजदीकी गाँव के साथ अपने मजबूत संबंध बनाए रखते हैं। कुछ समय बाद वे प्रवासी जिनके परिवार अपने गांवों में निवास करते हैं प्रायः गांवों में जाया करते हैं तथा वे अपनी बचत को जमीन खरीदने तथा गृह निर्माण में लगाते हैं।
महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोज़गार गारंटी योजना, मनरेगा, ग्रामीण क्षेत्रों में आय बढ़ाने का बहुत ही महत्वपूर्ण स्रोत है, साथ ही पूंजी सृजन करने हेतु लोगों को रोज़गार देती है। कृषि उत्पाद के बाजारीकरण से नकदी बहाव में आती है। ग्रामीण प्रवासी तथा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोज़गार गारंटी योजना, ग्रामीण क्षेत्रों में बाज़ार आधारित अर्थव्यवस्था की वृद्धि में मांग सूजन करने का नेतृत्व कर रहे हैं। फिर भी सूचना संसार विशेषतः नवीन मीडिया ग्रामीण क्षेत्रों में उपभोक्ता की वस्तुओं की मांग के सृजन में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन कर रही है। इस कारण अब उपभोक्तावाद ग्रामीण भारत में प्रिय है। गाँवों में अब केवल टेलीविज़न के सेट ही नहीं बल्कि रेफ्रिजरेटर, मोटरसाइकिल, मोटरें, गैस के चूल्हे इत्यादि ने लोगों को वश में कर लिया है। लेकिन बहुराष्ट्रीय कंपनियों की उपभोक्तावादी वस्तुएँ जैसे अंकल चिप्स, मैगी, पेय पदार्थ, ब्रांडेड बिस्कुट इत्यादि उपलब्ध हैं। कुछ वर्षों से ग्रामीण क्षेत्रों में दूध एवं सब्जियों के उपभोग में भी वृद्धि हुई है। बुनियादी संरचनात्मक सुविधाओं जैसे सड़क, यातायात, बिजली, टेलीफोन, अस्पतालों तथा स्कूलों में सुधार ग्रामीण अर्थव्यवस्था के विकास में तथा ग्रामीण बाजारों के अभ्युदय में योगदान दे रही है। उपरोक्त सभी के साथ उन्नीस सौ इक्यानवे से चल रही आर्थिक उदारीकरण की नीति भारत में ग्रामीण बाज़ार के अन्योदय में मजबूती से योगदान दिया है। इस नीति के अंतर्गत वस्तुओं के उत्पादन तथा वितरण के लिए परमिट, लाइसेंस तथा कोटा के माध्यम से संपूर्ण बाज़ार पर सरकारी नियंत्रण को धीरे धीरे कम करना है। परिणामस्वरूप देश की जनसंख्या के विभिन्न वर्गों तथा संपूर्ण ग्रामीण एवं नगरीय क्षेत्रों को इसके प्रसार हेतु बाज़ार एवं व्यापार की स्वतंत्रता का अवसर मिला है। अब नगरीय व्यापारी एवं यहाँ तक बहुराष्ट्रीय निगम भी ग्रामीण जनों के बीच उपभोक्तावादी वस्तुओं की मांग में वृद्धि हेतु उत्सुक है। 1.4.8 ग्रामीण व्यावसायिक गतिशीलता का अभ्युदय। बाज़ार में प्रभावकारी प्रवेश एवं नवीन व्यवस्थाओं की उपलब्धता के साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में व्यावसायिक गतिशीलता दिखलाई दे रही है। व्यवसायों के चयन में जाति की भूमिका कम हो रही है, जैसे व्यवसायों में जातिगत बंधनों की छाया समाप्त प्राय दिखलाई दे रही है। नवीन व्यवसायों जैसे इलेक्ट्रॉनिक कीटनाशक दवाओं इत्यादि की डीलरशिप तथा छोटे उपकरणों की मरम्मत या आधुनिक सेवाएँ देने में जाति कहीं से बाधक नहीं है। अब भी परंपरागत व्यवसाय जैसे मिट्टी के बर्तन बनाने का व्यवसाय, बड़ईगिरी, स्वर्णकार, नाई, दर्जी, मोची, टोकरी बनाना इत्यादि का जाति मुख्य आधार बनी हुई है। मोटे अनाजों की तुलना में नकदी फ़सलों की वृद्धि को अधिक पसंद कर रहे हैं। मजदूर भी बाज़ार मूल्य पर नकदी प्राप्त कर रहा है तथा आपसी सहमति के आधार पर ठेकेदारी समाप्त हो रही है। अब ग्रामीण क्षेत्रों में आपसी सहमति पर साझेदारी दृष्टिगत हो रही है। किसान जोखिम ले रहा है तथा कृषि उत्पादों में वृद्धि के लिए अत्याधुनिक उपायों को अपनाकर लाभ के लिए बाज़ार में बेच रहा है।
1.4.9 ग्रामीण नगरीय अंतक्रियाओं में वृद्धि का अभ्युदय। स्वतंत्रता से विकास की गतिविधियों, जनतंत्रात्मक विकेंद्रीकरण तथा संचार प्रौद्योगिकी में क्रांति ग्रामीण नगरीय अंतक्रियाओं के स्तर को उभारने में उत्प्रेरक का कार्य कर रहे हैं। एक तरफ़ सरकारी कार्यालयों का विकास, प्रशासन, स्वास्थ्य तथा शिक्षा जैसे राजनीतिक नेता तथा राजनीतिक दलों का पूरी कार्यशैली कई वर्षों से ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के लिए प्रयासरत है। वहीं दूसरी तरफ़ ग्रामीण लोग प्रशासनिक कार्यालयों, वित्तीय संस्थानों, बाज़ार तथा नातेदारों एवं संबंधियों के यहाँ बेझिझक घूम रहे हैं तथा नगरीय केंद्रों पर प्रव्रजन में भी वृद्धि हो रही है। नवीन संचार प्रौद्योगिकी के वर्तमान विकास ने ग्रामीण तथा नगरीय लोगों के बीच संचार को पूर्व की तुलना में सरल एवं तीव्र बनाया है तथा अब वे विभिन्न प्रकार के उद्देश्यों के लिए बेरोक टोक के बातचीत कर पा रहे हैं। इसके साथ ही सड़क के जुझाव में सुधार के कारण ग्रामीण तथा नगरीय क्षेत्रों के लोगों के बीच भौगोलिक गतिशीलता में वृद्धि हुई है तथा ग्रामीण तथा नगरीय लोग प्रत्येक स्थानों पर विवाह समारोहों, जन्मदिवस के आयोजनों, संस्कारों या सामाजिक या राजनीतिक भीड़ भाड़ में बेरोक टोक सहभागिता कर रहे हैं। एक अप्रैल 2010 ग्रामीण जीवन की गुणवत्ता का अभ्युदय। अब यहाँ ग्रामीण जीवन की गुणवत्ता में सुधार दिखाई दे रहा है। एक गाँव के बहुसंख्यक लोगों के पास बिजली, पीने का पानी, सड़क से जुड़ाव, पक्के मकान, स्कूल तथा स्वास्थ्य केंद्र की सुविधा है। यहाँ तक कि गरीब परिवारों को भी कुटीर ज्योति योजना के तहत बिजली उपलब्ध कराई गई है। नल की टोटी के माध्यम से पीने का पानी की आपूर्ति हो रही है। प्रत्येक गाँव को प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत सड़क से जोड़ा जा रहा है। गरीब तबके के लोग इंदिरा गांधी आवास योजना के तहत घर प्राप्त कर रहे हैं। सर्व शिक्षा अभियान का मुख्य उद्देश्य सबको शिक्षा प्रदान करना है, जबकि राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार करना है। आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से समन्वित शिशु विकास सेवा योजना ने बच्चा एवं के स्वास्थ्य पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला है तथा साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में बच्चों का चतुर्दिक विकास किया है। निर्मल भारत योजना के तहत ग्रामीण स्वच्छता में भी सुधार हुआ है। जीवन के स्तर में इस सुधार का 2011 की जनगणना में ग्रामीण क्षेत्रों में जनसंख्या वृद्धि दर के रूप में प्रतिबिंबित होता दिख रहा है तथा जो अतीत में निरंतर उच्च रहा है में गिरावट आई है तथा पहली बार नगरीय जनसंख्या की वृद्धि दर की तुलना में कम है। इस गिरावट के ऋणी हैं, जिसमें नगरीकरण के द्वारा ग्रामीण लोगों के प्रव्रजन के सोच में वृद्धि की है या नगरीय क्षेत्रों में ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों की तल्लीनता ग्रामीण क्षेत्रों में जनसंख्या की वृद्धि में सामान्य गिरावट के रूप में उभर कर आई है। परिणाम स्वरूप ग्रामीण जीवन के स्तर में सुधार हुआ तथा परिवार नियोजन को भी अपनाया। ये सभी कारक ग्रामीण क्षेत्रों में विकास की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने में सहायक है।
अब हम भारत में उभरते हुए ग्रामीण प्रतिमानों का संक्षिप्तीकरण करने का प्रयास करेंगे, लेकिन इसका सारांश लिखने के पूर्व आपके अध्ययन में प्रगति को देखेंगे। बोध प्रश्न माइनस दो एक, भारत में उभरते हुए ग्रामीण समाज के क्या प्रतिमान है? विवेचना कीजिए। दो, नवीन ग्रामीण शक्ति संरचना से आपका क्या आशय है? तीन, नवीन ग्रामीण शक्ति अभिजन से आपका क्या आशय है? चार, भारत में ग्रामीण पूंजीवादी वर्ग से आपका क्या आशय है? पाँच, ग्रामीण बाजार से आपका क्या अर्थ है? छह, ग्रामीण व्यावसायिक गतिशीलता से आपका क्या आशय है? सात, ग्रामीण नवीन व्यावसायिक उद्यमिता से आपका क्या आशय है? एक दशमलव पाँच, सारांश। भारत में उभरता हुआ ग्रामीण समाज का प्रतिमान अवस्थित समाज के बनावट के ढंग में ताजी आकृति या परत की ओर इंगित कर रहा है। ये प्रतिमान अवस्थित ग्रामीण समाज से बाहर एक नवीन समाज के आने की आहट दे रहा है। अवस्थित ग्रामीण समाज दोनों परंपरागत संरचनाएं, संस्थाएं तथा संस्कृति के रूप में इसमें होने वाले परिवर्तनों को विशेषीकृत कर रहा है। ये परिवर्तन स्वतंत्रता के बाद मुख्यतः ग्रामीण विकास के परिणाम के रूप में स्थान ले रहे हैं तथा यह संचयी परिणाम क्रमिक रूप से विकसित होकर तथा ग्रामीण लोगों के सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक तथा सांस्कृतिक जीवन में प्रतिमानात्मक वास्तविकताओं के रूप में दृष्टिगत हो रहे हैं। भारत में उभरता हुआ ग्रामीण समाज वर्तमान में नवीन शक्ति तथा आर्थिक संरचना द्वारा विशेषीकृत है। ग्रामीण राजनीतिक संस्थाओं का सशक्तिकरण, नवीन ग्रामीण राजनीतिक अभिजन, ग्रामीण बाजार, ग्रामीण व्यावसायिक गतिशीलता तथा ग्रामीण उद्यमिता, ग्रामीण नगरीय अंजत क्रियाओं में वृद्धि तथा ग्रामीण जीवन स्तर में सुधार आया है। यद्यपि यह उभरता हुआ समाज पूर्णतः नवीन नहीं है, किसी हद तक मुख्य संरचनाएं इन संस्थाएं जैसे जाति, नातेदारी तथा अंतर्विवाह मजबूत बने हुए हैं तथा वे जनतांत्रिक राजनीति की गतिशीलता में जीवन के नवीन उत्साह को ग्रहण कर रही हैं तथा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था शक्ति एवं लाभ दोनों के लिए एक लालसा उसमें निहित स्वार्थ के रूप में स्थान बनाए हुए हैं। वास्तव में उभरता हुआ वर्ग जैसे ग्रामीण पूंजीपति तथा मध्यम वर्ग, एकाकी परिवार, राजनीतिक दल एवं गुट, व्यावसायिक समूह इत्यादि ग्रामीण क्षेत्रों में नवीन संरचना के रूप में, इसीलिए अभी नवीन संरचनाएं परंपरागत संरचनाओं से असंबद्ध नहीं हैं तथा यहाँ इन नवीन संरचनाओं का परंपरागत के साथ गठजोड़ बना हुआ है। दिए हुए संदर्भ में अवस्थित सामाजिक आर्थिक असमानताओं का यह गठजोड़ निरंतर फल फूल रहा है। असमानताएं बनी हुई हैं क्योंकि भूमि सुधार प्रभावशाली रूप से लागू नहीं हो पाया है। इसीलिए एक तरफ ग्रामीण क्षेत्रों में भूमि सुधार के उपायों को असमानताओं के स्रोत के साथ समझौते के रूप में लेना चाहिए, वहीं दूसरी तरफ गैर खेती क्षेत्र का विकास करने से गांव के अंदर ही रोजगार का सृजन होगा।
एक दशमलव छह प्रमुख शब्द। अवस्थित समाज, एक समाज जो विकसित हो रहा है तथा पूर्व प्रभुत्वशाली परिवर्तनों की तुलना में स्थिर संरचना तथा संस्कृति तथा निरंतरता बनी हुई है। उभरता हुआ समाज। एक समाज वह है जो अवस्थित समाज में निकट भविष्य में घटित होने वाला है तथा इसमें स्पष्ट रूप से पूर्व की विशेषताएँ समाप्त हो रही हैं जो इसमें दृष्टिगत नहीं हो रही है। यह एक समाज बन रहा है जो कि एक अवस्थित समाज के बाहर जन्म लेकर किसी कठिन स्थिति में उलझी हुई है। नवीन सूचना आईसीटी कोलोन यह शब्द वर्तमान में सूचना तथा संचार के लिए विकसित डिजिटल तकनीकी जैसे TV, internet, mobile phone, telephonic संचार व्यवस्था तथा जिसमें संपूर्ण पृथ्वी पर संगणक के नेटवर्क के माध्यम से संचालित किया जाता है। यह तकनीकी सृजन, संकलन प्रक्रिया में लाने तथा सूचना को गति से पहुँचाने में पूर्व के मानव इतिहास की अपेक्षा बहुत अधिक तीव्र है। इस तकनीकी के माध्यम से ऐसी अंतक्रिया की जाती है जहां आमने सामने की बातचीत भी संभव है। वे समय तथा संस्कृति एवं राज्यों की सीमाओं को तोड़ रही है। हरित क्रांति डैश, कृषि के क्षेत्र में व्याप्त संकट को हल करने हेतु तकनीकी प्रयास किए गए। कृषि विकास की नई नीति या व्यूह रचना तैयार की गई जिसे हरित क्रांति के नाम से जाना जाता है। भारत में उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ से कृषि क्षेत्र में तकनीकी परिवर्तन प्रारंभ हुआ जिसके अंतर्गत अधिक उपज देने वाली नई किस्मों विशेषतः गेहूँ, धान, मक्का तथा बाजरा की खेती में सिंचाई के उन्नत साधनों, रासायनिक उर्वरकों एवं कीटनाशक दवाओं का प्रयोग तेजी से बढ़ा। इसे ही कृषि की नई नीति या हरित क्रांति कहा जाता है। व्यावसायिक गतिशीलता, लोगों का परंपरागत व्यवसाय से नवीन व्यवसाय को ग्रहण करने को ही व्यावसायिक गतिशीलता कहा जाता है। ग्रामीण बाजार, ग्रामीण क्षेत्र में एक समान जहां पर स्थानीय उत्पाद बेचे एवं खरीदे जाते हैं। यह अतिरिक्त कृषि उत्पादन के संदर्भ में उभर एवं बढ़ रहा है तथा ग्रामीण लोगों की खरीद क्षमता में वृद्धि हो रही है। भौगोलिक गतिशीलता, लोगों का किसी उद्देश्य हेतु एक स्थान से दूसरे स्थान आने जाने की गतिशीलता को भौगोलिक गतिशीलता के नाम से पुकारा जाता है। ग्रामीण उद्यमिता, यह उनकी विशेषता है जो लोग कुछ आर्थिक उत्पादनशील तथा लाभ की प्रेरणा से संगठित होकर जोखिम उठाते हैं। नवीन ग्रामीण राजनीतिक अभिजन, प्रभुजाति तथा धनाढ्य किसानों का नेतृत्व जो पंचायती राज संस्थाओं में उभर रहा है, को नवीन ग्रामीण राजनीतिक अभिजन के नकाम से संबोधित किया जाता है।
नवीन ग्रामीण शक्ति संरचना, नवीन ग्रामीण शक्ति संरचना जो ग्रामीण भारत में पंचायती राज संस्थाओं के माध्यम से 1960 में लागू हुई प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण के रूप में आया, जिसमें प्रभु जाति एवं धनी किसान नेता द्वारा निर्वाचित होकर स्थान कब्जा कर लिए गए एवं अपनी जाति एवं वर्ग के लाभ के लिए कार्य करने लगे। नवीन ग्रामीण आर्थिक संरचना, यह हरित क्रांति के परिणाम स्वरूप खेती एवं गैर खेती ग्रामीण अर्थव्यवस्था के रूप में उभरी। ग्रामीणों का गुणवत्तापूर्ण जीवन, यह ग्रामीण जीवन स्तर की गुणवत्ता में सुधार हेतु मूलभूत सुविधाओं जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा, आधारभूत संरचना, स्वच्छता, पीने का पानी इत्यादि प्रदान करता है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय, यह ग्रामीण लोगों के लिए रोज़गार गारंटी कार्यक्रम है। ग्रामीण रोज़गार गारंटी यह 25 अगस्त 2006 को विधेयक के द्वारा अस्तित्व में कार्यक्रम आया। यह योजना कम से कम एक सौ दिन निश्चित रोज़गार प्रत्येक वर्ष देने की गारंटी देती है। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार का उद्देश्य गरीब परिवारों, स्वरोजगारियों, सहयोग देकर एक निश्चित समयावधि में उनकी आय को गरीबी रेखा से ऊपर लाकर एक सराहनीय स्तर पर करना है। इसके उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए स्वयं सहायता समूहों के माध्यम से ग्रामीण गरीब लोगों को सामाजिक गतिशीलता के द्वारा संगठित करना है, उनका प्रशिक्षण तथा क्षमता निर्माण एवं आय को बढ़ाने हेतु पूंजी का प्रावधान करना है। स्वयं सहायता समूह का दृष्टिकोण सामुदायिक क्रिया के माध्यम से गरीबों की सहायता कर उनमें स्वयं में विश्वास बढ़ाना है। सर्व शिक्षा अभियान, बजट 2000-2001 में सभी को प्राथमिक शिक्षा देने के उद्देश्य से सरकार ने सर्व शिक्षा अभियान की नई योजना घोषित की। इसके अंतर्गत 2003 तक सभी बच्चों को स्कूल में दाखिला करने का लक्ष्य था। इस योजना के तहत जिला प्राथमिक शिक्षा का विस्तार करके उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और गुजरात के बाकी बचे जिलों को भी इसके दायरे में लाया जाएगा। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 12 अप्रैल 2006 में शुरू इस मिशन का उद्देश्य मान्यता प्राप्त सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं और पंचायती राज संस्थाओं के माध्यम से देश की ग्रामीण जनता, विशेषकर महिलाओं और बच्चों को बुनियादी स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराना है। यद्यपि यह मिशन पूरे देश में लागू है, किंतु 18 राज्यों पर विशेष ध्यान दिया गया है। इस कार्यक्रम के मुख्य उद्देश्य इस प्रकार हैं। एक, कमज़ोर और गरीब वर्गों के लिए विश्वसनीय प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाएँ। दो, अधिकृत सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता आशा योजना के द्वारा ग्रामीण स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं का विस्तार। तीन, परिवार कल्याण, मलेरिया, अंधता, क्षय रोग एवं कुष्ठ रोग इत्यादि के लिए अतिरिक्त सुविधाएँ। चार, महिला, बाल विकास, सफ़ाई, प्राथमिक शिक्षा, शुद्ध पेयजल इत्यादि पर उचित ध्यान देना। पाँच, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 तथा राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए विभिन्न स्तरों पर समन्वय। समन्वित बाल विकास सेवाएँ। भारत की सरकार ने 1975 में समन्वित बाल विकास योजना शुरू कर आंगनबाड़ी केंद्रों का प्रयोग कर कुपोषण एवं बच्चे की मुमखरी को समाप्त करने का प्रयास किया गया। यह भारतीय सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल व्यवस्था का एक अंग है। यह गाँव में मूल स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करता है। कुटीर ज्योति योजना कुटीर ज्योति योजना भारत सरकार द्वारा सन उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में गरीब ग्रामीण परिवारों, गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों के विद्युतीकरण के लिए लागू की गई। यह कार्यक्रम वर्तमान तिथि तक इक्यावन लाख परिवारों का विद्युतीकरण कर चुका है। इसका उद्देश्य एक फ़ेज़ के बिजली का कनेक्शन गरीबी रेखा के नीचे रह रहे परिवारों जिसमें हरिजन तथा आदिवासी परिवार भी सम्मिलित हैं, देने का प्रावधान है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क 25 दिसंबर 2000 से शुरू की गई इस योजना का योजना उद्देश्य दसवीं योजना के अंत वर्ष 2007 तक ग्रामीण क्षेत्रों में 500 या अधिक व्यक्तियों, पहाड़ी, मरुस्थलीय और जनजातीय क्षेत्रों के सामने से 250 की जनसंख्या वाली संपर्क रहित व्यक्तियों को बारहमासी सड़क संपर्क उपलब्ध कराना है। इंदिरा गांधी आवास योजना 1 जनवरी 1948 से एक स्वतंत्र योजना के रूप में लागू की गई। इस योजना की प्रमुख विशेषताएँ इस प्रकार हैं। कम से कम 60 प्रतिशत धनराशि का उपयोग अनुसूचित जातियों व जनजातियों के लिए करना होगा। योजना के अंतर्गत लाभार्थियों का चयन ग्राम सभा करती है। मैदानी तथा पहाड़ी क्षेत्रों के कठिन स्थानों में नए आवासों के निर्माण के लिए क्रमशः बीस हजार रुपये व बाईस हजार रुपये प्रति इकाई की दर से सहायता दी जाती है। निर्मल भारत अभियान। निर्मल भारत अभियान एक वृहद कार्यक्रम है जिसमें खुले में शौच करने की आदत को समाप्त करने के वृहद लक्ष्य के साथ ग्रामीण क्षेत्रों में शौचालय की सुविधाएँ सुनिश्चित करना है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।